Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हमारा एक नया टॉपिक है that is muscle tissue. तो लास्ट वीडियोस में हमने डिफरेंट टाइप के एनिमल्स टिश्यू स्टार्ट किए थे, तो उसमें हमने पढ़ लिया था कि कनेक्टिव टिश्यू क्या होता है, उसके फर्दर टाइप्स हमने डिटेल में डिस्कस किए हैं, एपिथेलियल टिश्यू भी डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हमारी थर्ड जो मेन टाइप है एनिमल टिश्यू की, that is muscle tissue, वो डिस्कस करेंगे। फर्स्टली जो मसल है, muscle tissue का ओरिजिन कहाँ से है, कौन सी जर्म लेयर से होता है, तो आपने याद रखना है मीजोडर्म। किससे? मीजोडर्म से। एम से मसल, एम से मीजोडर्म। अब जो muscle tissue है that give rise to the muscle fibres, means tissue किससे बने हैं? मसल फाइबर से। आगे मियो, आपने कुछ टर्म्स याद रखनी है that is related to the muscle tissue, जैसे मियोसाइट्स वो वाले सेल्स जो मसल्स से रिलेटेड होंगे, means muscle cells, myofibrils, fine fibrils of muscle tissue. Sarcoplasma हम किसे कहते हैं? साइटोप्लाज्म ऑफ muscle tissue की जो साइटोप्लाज्म होगा muscle tissue का, उसे हमने एक अनदर नेम दे, दे दिया है, मीन्स अनदर टर्म से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, that is sarcoplasm. Sarcolemma किसे कहेंगे? सार्को मीन्स मसल, मसल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसे हम सार्कोलेमा कहते हैं। नेक्स्ट हम जो कुछ मसल्स टिश्यू हैं उनके पास एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है, जितने भी हमारे मस्कुलर टिश्यू हैं स्पेशल प्रॉपर्टी होती है। फर्स्ट है जैसे कॉन्ट्रैक्टिलिटी। कॉन्ट्रैक्टिलिटी का मतलब तो भी वो कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट भी होंगे, एक्सपेंड भी होंगे। मीन्स muscle tissue छोटे भी हो सकते हैं और return to their original position द्वारा जा सकते हैं रिलैक्स पोजीशन में। कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स ये दोनों होते रहते हैं। नेक्स्ट इसकी मेन प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी। इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी में क्या होता है कि इसमें जो एनर्जी है वो स्टोर रहती है, एनर्जी स्टोर रहती है in the form of electrical potential difference की फॉर्म में ये स्टोर रहती है। तो ये हम डिटेल में तब डिस्कस करेंगे जब हम न्यूरल कोऑर्डिनेशन का चैप्टर डिस्कस करेंगे, तो उसमें ये पूरी प्रॉपर्टीज़ उनको एक्सप्लेन में मीन्स डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। तो आपने बस इसमें तो यही याद रखना है कि स्पेशल प्रॉपर्टी क्या है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी है एंड इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी है। नेक्स्ट हम करेंगे जो मसल है वो कैसे हमें दिखता है। मसल सबसे पहले कवर होता है एपीमाइसीलियम। पूरा का पूरा मसल किससे कवर होगा? एपीमाइसीलियम। उसकी बाहर वाली लेयर को हम एपीमाइसीलियम कहते हैं, जैसे इस फिगर में दिखाया गया है एपीमाइसीलियम। उसके बाद मसल्स के पास मसल फाइबर्स होते हैं जो अरेंज होते हैं in the form of bundle. Bundle की फॉर्म में अरेंज होकर एक नया स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम कहते हैं फेस्किकुली। अब जो फेस, जैसे ये है वन टू थ्री फोर फाइव, ये मसल फाइबर्स हैं, इन्होंने मिलके एक बंडल बना दिया। अब इन बंडल को एक कवर कर रही है लेयर, जो बाहर वाली मैंने आउटर बनाया है ये लेयर, उसे हम कहते हैं पेरीमाइसियम। क्या कहते हैं? पेरीमाइसियम, कि वो वाली लेयर है जो ईच फेस्की, फेस्की, फेस्किकुलस को कवर करती है। नेक्स्ट जो मसल फाइबर है, तो मैंने आपको बताया था ये मसल फाइबर है, फाइव मसल फाइबर्स है बीच में। ईच मसल फाइबर को कौन सराउंड कर रहा है? एंडोमाइसीलियम। तो सबसे पहले बाहर वाली क्या हुआ? एपी। उसके बाद कौन सी लेयर आई? पेरी। पेरी के जो लास्ट वन है, इनर वन को वो होते हैं, उसे हम कहते हैं एंडोमाइसीलियम, जो मसल फाइबर को सराउंड कर रही है। तो ये है एक होल मसल या एक मसल सेल का कवरिंग, उसको कैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कवरिंग ने सराउंड किया है। तो मेन आता है Muscle Tissue में या मस्कुलर टिश्यू में difference between skeleton, striated and smooth, non striated and cardiac muscle, कि ये तीन टाइप के मेन मसल्स हैं हमारी बॉडी में, इनमें क्या डिफरेंस है, इनकी क्या लोकेशन है, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, ये मेन टॉपिक आता है मस्कुलर टिश्यू में। अब हम इसको one by one through difference discuss करेंगे। जैसे फर्स्ट है Skeleton स्टीरेटेड मसल, तो आपने याद रखना है Skeleton को स्टीरेटेड मसल भी कहते हैं, Smooth को non striated muscle and cardiac को का नाम कार्डिक ही रहेगा। अब जो Skeleton स्टीरेटेड मसल है वो कहाँ पाए जाते हैं? हमारी लिम्फ में, tongue, pharynx, in the beginning of oesophagus, इनमें Skeleton मसल पाया जाता है। तो इसका नाम Skeleton क्यों बना? क्योंकि ये Skeleton के साथ अटैच होते हैं। मेन आपने याद रखना है Skeleton के साथ अटैच होने वाले मसल को हम क्या कहेंगे? Skeleton और स्टीरेटेड मसल। तो आपको एग्जाम्पल भी याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपने यही याद रखना है कि these are under control of human will. अब जो हमारी इच्छा के अनुसार मसल मूव करेंगे उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो होते हैं Skeleton स्टीरेटेड मसल। अब हम अपनी लिम्फ को जैसे बाजू या टांग को क्या मूव कर सकते हैं, टंग को मूव कर सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, फेरिंग्स को भी, और ईजोफेगस जो हमारे विंड, अ, फूड पाइप है उसकी जो बिगनिंग होती है, जब हम फूड को अंदर लेके जाते हैं तो हम ऊपर नीचे करते हैं, जो हमारा ये फेर-, फेरिंग्स होता है, तो उसको भी हम अपनी इच्छा के अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं, और जो बिगिनिंग ऑफ ईजोफेगस है उसको भी। तो जितनी भी हमारी ह्यूमन will के अंडर आती हैं कंट्रोल, तो उसे हम कहते हैं स्टीरेटेड मसल्स। नेक्स्ट आता है हमारा Smooth नॉन स्टीरेटेड मसल। अब जो ईगोफेगस का पोस्टीरियर पार्ट है, मीन्स नीचे वाला पार्ट है, वो नॉन स्टीरेटेड है। बिगनिंग क्या है? स्टीरेटेड, और जो पोस्टीरियर वो नॉन स्टीरेटेड है। अब जितने भी यूरिनोजेनिटल ट्रैक है, यूरिनरी ब्लैडर है, वेसल्स है, डर्मिस ऑफ स्किन है, एरिस है, ये हमारी अंडर कंट्रोल नहीं है, तो ये इनमें पाए जाते हैं नॉन स्टीरेटेड मसल्स। नेक्स्ट आते हैं कार्डिक। कार्डिक वर्ड ही रिलेट होता है किससे जुड़ा हुआ है? हार्ट से। जो हार्ट की वॉल है, जहाँ फिर जहाँ से जितनी भी वीन्स ने हार्ट के अंदर एंटर करना है, लाइक जैसे पल्मोनरी वीन्स हो गई, सुपीरियर वेना कावा हो गई, इंफीरियर वेना कावा, तो इनमें सभी में कार्डिक मसल पाए जाते हैं और ये भी ह्यूमन की विल के अकॉर्डिंग नहीं चलती हैं। मीन्स ये not, these are not under the control of human will. Next आपने याद रखना है कि जो स्टीरेटेड मसल होते हैं वो सिलेंड्रिकल होते हैं और इनकी शेप स्पिंडल होती है, और जो कार्डिक होते हैं उनकी शेप भी सिलेंड्रिकल होती है। तो दो शेप तो सिलेंडर है, जो बीच वाले वो स्पाइन, स्पिंडल है। नेक्स्ट जो फाइबर है वो अनब्रांच्ड होंगे, स्पिंडल भी, Smooth मसल भी अनब्रांच होंगे एंड जो कार्डिक मसल है वो ब्रांच्ड होंगे। नेक्स्ट है मल्टी न्यूक्लिएटेड है, स्टेरेटेड मसल ये यूनिन्यूक्लिएटेड है, नॉन और कार्डिक भी यूनिन्यूक्लिएटेड है। तो आपको ये मैं डायग्राम के थ्रू समझाऊंगी। पहले आपने ये देखनी है कि इनमें क्या-क्या डिफरेंस है, तो अब आपको ईजिली याद हो जाएगा इनमें क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर थे। तो जो Skeleton मसल थे उनमें light and dark band present होते हैं, Smooth में एब्सेंट और कार्डिक में भी प्रेजेंट होंगे। अब इसमें जो Skeleton मसल है उनमें oblique bridges means oblique bridges absent होते हैं, स्टीरेटेड में भी एब्सेंट, प्रेजेंट किस में होंगे, सिर्फ कार्डिक में। और जो Skeleton मसल होते हैं वो फटीग हो जाते हैं, जैसे हमने ज़्यादा काम कर लिया उस मसल में टायर्डनेस आ गई है, जैसे हमने ज़्यादा चल चलते हैं, जब हम कभी कोई भी काम कर लेते हैं हम अपने लिम्स के साथ, तो वो क्या हो जाते हैं, फटीग हो जाते हैं, वो टायर्ड हो जाते हैं। लेकिन जो Smooth मसल होते हैं वो कभी टायर्ड नहीं होते, वो कभी फटीग नहीं महसूस करेंगे। और कार्डिक मसल भी कभी भी फटीग नहीं होते। अब कभी हमारा हार्ट की वॉल कहती है कि मैंने पंप नहीं करना है या मैंने काम नहीं करना है कि मैं थक गई हूँ, तो ये सारी किस में आती हैं, कार्डिक मसल में, कि ये कभी भी फटीग नहीं होंगे, ये कभी भी नहीं कहेंगे कि हम थक गए हैं। नेक्स्ट टर्म आती है वॉलेंट्री। वॉलेंट्री टर्म वो होती है, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे कि जो under the control of human will हो, कि Skeleton मसल्स वॉलेंट्री होते हैं, ह्यूमन की विल के अनुसार काम करते हैं। इनवॉलेंट्री Smooth मसल भी इनवॉलेंट्री है एंड कार्डिक मसल भी इनवॉलेंट्री है। तब जैसे ये फिगर है, अब skeleton muscle tissue, skeleton muscle tissue की ये फिगर है। तो सबसे पहला उसका करेक्टर मैंने बताया था सिलेंड्रिकल है, तो ये सिलेंडर शेप में है। उसके बाद बताया था वे ब्रांच्ड हैं, देखो ये ब्रांच है, ये वन टू थ्री फोर ये ब्रांच्ड है। उसके बाद ये you multi nucleated है, कितने सारे इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट है, तो आप देख सकते हो मल्टी न्यूक्लिएटेड है ये Skeleton मसल। उसके बाद मैंने आपको इसका मेन कैरेक्टरिस्टिक बताया था, इसमें light and dark band present होते हैं। जैसे ये जो लाइंस है वो डार्क बैंड है, बीच में लाइट बैंड आ गए, तो लाइट एंड डार्क बैंड दोनों ही इसमें प्रेजेंट होते हैं।
तो आपने बस यही याद रखना है कि जो skeleton मसल है वो सिलेंड्रिकल है, ब्रांच्ड है और मल्टी न्यूक्लिएटेड है और लाइट एंड डार्क बैंड इसमें प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट हम करेंगे Smooth मसल्स। Smooth मसल में अब क्या है, ये स्पिंडल शेप में है और इसके पास एक ही न्यूक्लियस है, तो इन्हें हम कहते हैं न्यूक्लिएटेड। तो आपने बस फिगर को याद रखना है, करैक्टर्स आपको सारे अपने आप ही याद हो जाएंगे। तो इसमें ये मल्टी न्यूक्लिएटेड है, अनब्रांच है, कोई भी ब्रांच ये सिंगल सिंगल अपना अपना प्रेजेंट है और इसमें कोई भी light and dark band present नहीं है। तो ये फीचर्स हुए Smooth Muscle Tissue के। नेक्स्ट हम करेंगे, जैसे ये cardiac muscle tissue की डायग्राम है, तो सबसे पहले ये सिलेंड्रिकल है। सिलेंड्रिकल होने के बावजूद ये ब्रांच्ड भी हैं, तो ये ब्रांच स्ट्रक्चर दिखाया गया है और ये यूनिन्यूक्लिएटेड है, एक न्यूक्लियस यहाँ प्रेजेंट है, दूसरा यहाँ, और बीच में ये ब्रिजेस प्रेजेंट है। ब्रिजेस किसके हैं, ये ओब्लिक ब्रिजेस। तो ये मेन करैक्टरिस्टिक फीचर ही यही है कि कार्डियक मसल में ओब्लिक ब्रिजेस प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट मैंने बताया था आपको कि इसमें light and dark band present होते हैं। तो ये थे main features skeleton, smooth and cardiac muscles के। अगर आपको मेरी video पसंद आई तो लाइक शेयर करना मत भूलना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much.